Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NEET roots. तो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं cybersecurity की पैथवे और कुछ cybersecurity के डार्क रियलिटी के बारे में। So without making any delay let's continue. Cyber security में आने वाले लाखों लोग होते हैं और उससे लीव करने वाले उससे भी ज़्यादा होते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि उनको प्रॉपर पैथवे नहीं मिल पाता है और और उनको बहुत सारे मैनिपुलेशंस का सामना करना पड़ता है। अभी आप इस चीज़ को इस तरह समझ सकते हैं, लाइक अगर आपको कोई चीज़ सीखनी हो, मान लो आपको वाईफाई hacking सीखना है या फिर आपको एंड्रॉयड hacking सीखना है, तो आप क्या करेंगे, डायरेक्टली जाकर यूट्यूब पर सर्च करेंगे कि हमें वाईफाई hacking सीखनी है और वाईफाई hacking एंड्रॉयड hacking बोल करके वहाँ पर सर्च कर देंगे। तो वहाँ पर आपको जो कंटेंट्स मिलेंगे, आप अभी डायरेक्टली जाकर अपने मोबाइल फ़ोन में सर्च कर सकते हैं, वहाँ पर आपको प्रॉपर कंटेंट्स नहीं मिलने वाले हैं, वहाँ पर आपको खाली मैनिपुलेट किया जाता है। और मान लो अगर आपको एंड्रॉयड hacking सीखना है तो उसके ऊपर अगर आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको यूट्यूब में दिखाएंगे कि ऐसे होती है एंड्रॉयड hacking, या फिर एंड्रॉयड hacking को करने के लिए आपको ये ये आना चाहिए, ये ये करना चाहिए, बट वहाँ पर आपको प्रॉपर प्रैक्टिकल वीडियो नहीं मिलने वाला है। ऐसा क्यों? क्योंकि यूट्यूब के कुछ पॉलिसीज होती हैं जिससे कि आप वो सारे वीडियोस वहाँ पर नहीं डाल सकते। अब वो कंटेंट क्रिएटर के ऊपर है कि वो अपने लर्नर्स को या फिर अपने सब्सक्राइबर्स को वो चीज़ें सिखाना चाहता है या फिर नहीं। क्योंकि जैसे कि हमने भी यहाँ पर कुछ वीडियोस ऐसी डाली थी जो कि यूट्यूब पॉलिसी के अगेंस्ट है, तो हमने उसका भी अल्टरनेटिव निकाल लिया है कि आप ऐसी कोई भी चीज़ जो कि हम यूट्यूब पे नहीं डाल सकते वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और जैसे कि मैं बात कर रहा था एंड्रॉयड hacking की, तो वहाँ पर जब आप सर्च करते हैं तो वहाँ पर आपको ऐसे बहुत सारी चीज़ें बताई जाती है जो कि आपकी किसी काम की नहीं होती है। अगर आपको एंड्रॉयड hacking सीखना ही है तो उसके बैकएंड में बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं जिसको देखकर आपका पूरा दिमाग खराब हो जाएगा। उसको सीखने के लिए आपको जावा programming का नॉलेज होना चाहिए, रेट्स कैसे यूज करते हैं वो आना चाहिए, जावा स्क्रिप्ट आना चाहिए, स्पाई नोट को अच्छे से समझना जरूरी होता है, पोर्ट फॉरवर्डिंग कैसे करते हैं वो सब चीज़ें जानने का जरूरत होता है। अभी एक टॉपिक के अंदर इतने सारे चीज़ को मैंने आपको बता दिया, तो सोचो आप ये hacking पूरा जो या फिर cybersecurity है उसके अंदर कितने सारे टॉपिक्स होंगे जिसको सीखने के लिए आपको बहुत सारी मेहनत करनी पड़ेगी। अभी मैं यहाँ पर आपको पूरी पैथवे ही बता दूं कि कैसे आप बेसिक से एक्सपर्ट लेवल तक cybersecurity एक्सपर्ट या फिर ethical Hacker बन सकते हैं। तो वो जानने के बाद भी आप उसको फॉलो नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये बहुत ही बोरिंग फील्ड है। अभी जो बाहर से देखते हैं उनको तो लगता होगा कि हाँ ये हैकर है या फिर ये cybersecurity एक्सपर्ट है, तो इसको कोई काम बोल दो या फिर कुछ ऐसा हैक करने को बोल दो तो ये कर देगा। बट बैकएंड में जो चीज़ें हो रही हैं अगर वो उस बंदे को जाकर दिखाया जाए तो वो देखकर उसका दिमाग चकरा जाएगा। या फिर जो बिगिनर्स होते हैं उनके साथ बहुत ज़्यादा स्कैम्स होते हैं। लाइक मैं भी जब सीखने के लिए आया था तो यहाँ पर मुझे क्या हुआ कि मैं भी बहुत सारे स्कैम्स में पड़ चुका हूँ। यहाँ पर आपको ये चीज़ें सिखाएंगे, वाईफाई hacking सिखाई जाएगी, एंड्रॉयड hacking सिखाई जाएगी या फिर सोशल मीडिया अकाउंट्स हैक करना सिखाया जाएगा। ये सारी चीज़ें बोल के आपको मैनिपुलेट किया जाता है, उसके बाद आपके साथ स्कैम्स किया जाता है। और यहाँ पर cybersecurity की फील्ड में आपने बहुत सारे ऐसे वीडियोस देखे होंगे जहाँ पर आपको बताया गया होगा कि आपको हम बिना programming के cybersecurity या फिर ethical hacking सिखा देंगे। तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको programming आना बहुत ज़रूरी होता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको पूरा मास्टरी लेवल का programming आना चाहिए, बट आपको कुछ बेसिक programming नॉलेज होना ज़रूरी है, जिससे कि आप अपना खुद का टूल क्रिएट कर सकें या फिर आप जो भी टूल्स है वो कैसे रन कर सकें उनके बारे में जान सकें। बाकी मैं आपको बता दूं कि वेबसाइट hacking ही अगर आपको सीखनी है, वेब एप्लीकेशन पेनिट्रेशन टेस्टिंग, तो उसके अंदर भी आपको जानना जरूरी होता है कि वेबसाइट्स कैसे वर्क करती हैं। जो कि नॉन टेक स्टूडेंट होते हैं उनको ये सारी चीज़ें समझने के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि आप लोग डॉक्यूमेंटेशन नहीं पढ़ते हैं। जो बिगिनर्स होते हैं उनको ट्यूटोरियल से चाहिए होता है, वो लोग डॉक्यूमेंटेशन को उतना प्रीफर नहीं करते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो नॉलेज डॉक्यूमेंटेशन के अंदर है वो चीज़ आपको ट्यूटोरियल्स के अंदर नहीं मिलेगी। हाँ, ट्यूटोरियल ज़रूरी है क्योंकि वहाँ पर आपको सिखाया जाता है, आपके एरर्स को सॉल्व किया जाता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसे होती हैं जो कि आपको डॉक्यूमेंटेशन से ही मिल सकती हैं। और फिर मैं आपको बता दूं कि बिगिनर्स एक और मिस्टेक करते हैं कि वो लोग कोई कोर्स नहीं लेते हैं, या फिर मान लो कोई एक प्रॉपर जो पैथवे का कोर्स होता है या फिर जो प्रॉपर बिगिनर्स के लिए कोर्स होता है वो लोग उसको परचेज नहीं करते हैं या फिर उसको फॉलो नहीं करते हैं। तो अभी आप लोगों को लगता होगा कि ये सारे कोर्सेज बहुत महंगे होते हैं या फिर ये चीज़ें होती हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ethical hacking ही एक ऐसी टॉपिक है जिसके अंदर बहुत सारे कोर्सेज फ्री में अवेलेबल हैं, जो कि आप एक्सेस करके उसके ऊपर प्रैक्टिकल कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट थिंग is, आप लोगों को ये ही नहीं पता होता कि हम आखिर इस फील्ड में हैं क्यों। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस फील्ड में आए हो तो यहाँ पर आपको या तो आप डब्ल्यू ए पी टी करेंगे, वेब एप्लीकेशन पेनिट्रेशन टेस्टिंग, या तो आप बग बाउंटी करेंगे, या तो आप नेटवर्क hacking करेंगे, या तो आप सिस्टम hacking करेंगे। तो जो लोगों को करियर बनाना होता है वो लोग तो पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हैं, बाकी फ्रीलांसिंग जिनको करना होता है वो बग बाउंटी करते हैं। और जो ऐसे लोग होते हैं जिनको स्वैग दिखाना होता है या फिर दिखाना होता है कि हाँ हम हैकर्स हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, वो सिस्टम hacking को प्रीफर करते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि आपको बिगिनिंग में ही बिना बेसिक क्लियर किए हार्डवेयर की ज़रूरत पड़ती है, या फिर आप लोग को बिगिनिंग में ही हार्डवेयर जो hacking डिवाइसेस होती हैं उनको यूज करने की बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है, जो कि बिल्कुल वेस्ट होती है, क्योंकि आप बिना बेसिक नॉलेज के आप उन सारे टूल्स को यूज नहीं कर पाते हैं। अभी हार्डवेयर टूल्स मैं बता दूं, जैसे कि Arduino, Flipper Zero, Raspberry Pi, E S P eight two double six, इन सारे चीज़ों को आप अच्छे से यूज नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपका बेसिक ही क्लियर नहीं होता है। तो मेरा इस वीडियो का एक्चुअल मोटिव ये है कि जो बिगिनर्स होते हैं उनको कैसे प्रॉपर मटेरियल्स दिया जाए जिससे कि वो अपने लर्निंग को आगे बढ़ा सकें और खुद को बिना मिसलीड हुए इस फील्ड के अंदर कैरियर बनाने का अपॉर्चुनिटी मिल सके। जैसे कि मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन होता है, बट यहाँ पर आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। यहाँ पर हम आपको प्रॉपर जो बिगिनर्स होते हैं वहाँ से उठाकर एक्सपर्ट लेवल तक पुगाने वाले हैं और यहाँ पर आपको पूरी मटेरियल्स, पूरी प्रैक्टिकल वीडियोस और पूरी जानकारी दी जाएगी। जो वीडियोस यहाँ पर आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेंगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी, जिससे कि आप पूरा प्रैक्टिकल या फिर प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अभी मैं आपको प्रॉपर पैथवे बता देता हूँ कि कैसे आप बिगिनिंग से लेके एक्सपर्ट लेवल तक पहुंच सकते हैं। जैसे कि अगर आपको इस फील्ड में आना है तो आपको सबसे पहले आईटी और networking के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज होना ज़रूरी होता है। अभी जिसको networking के बारे में या फिर आईटी के बारे में प्रॉपर नॉलेज नहीं है, उनके ऊपर भी हम networking के ऊपर पूरी Playlist लाने वाले हैं, जिससे कि आप networking को अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ पर हम आपको बेसिक से सभी चीज़ें सिखाने वाले हैं। और उसके बाद क्या होता है कि आपको कुछ बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आना ज़रूरी होता है, जैसे कि पाइथन, सी प्लस प्लस, जावा स्क्रिप्ट। और फिर इन सबको कंप्लीट करने के बाद आपको क्या करना होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम को मास्टरी करना पड़ता है। जैसे कि आपको पता ही होगा कि hacking के लिए हम लिनक्स यूज करते हैं, तो यहाँ पर आपको लिनक्स यूज करना आना चाहिए। यहाँ पर हमने एक प्रॉपर Playlist बना रखा है जहाँ पर आप जाकर लिनक्स को मास्टरी कर सकते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि आपको कोई स्पेशलाइज्ड कोर्स ले सकते हैं और कैसे टूल्स को यूज करना है वो सारी चीज़ें सीख सकते हैं और डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि जो सर्टिफिकेशंस होते हैं उनको क्लेम कर सकते हैं एंड देन आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस गेन करना ज़रूरी होता है। तो इस तरह से आप cybersecurity के फील्ड में आ सकते हैं और उसके बाद आप cybersecurity जॉब्स में अप्लाई कर सकते हैं। आपको पता ही होगा कि cybersecurity के फील्ड के अंदर कितने ज़्यादा जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं और ये कितने हाई पेइंग जॉब्स होते हैं। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप प्रॉपर बिगिनर से लेकर एडवांस तक cybersecurity एक्सपर्ट बन सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.